नमस्कार आप देख रहे हैं डीपे लाइफ निज़ डालते हैं इस वक्त की बड़ी खबरों पर टिकट बटवारे को लेकर समाजवादी पार्टी में घमासान चाचा शिफपाल के 175 उमीद्वारों को दरकिनार कर भतीजी अखिलेश ने नेता जी को स्वापी 403 उमीद्वारों के लिस्ट भड़के शिफपाल यादव ने ट्वीट कर कहा बर्दाश नहीं की जाएगे अनुशासन हीन्ता नोडबंदी के काउंट्डाउन के साथ ही विपक्ष की मोर्चा बंदी हुई तेज आज ममता बैनर जी आएंगी दिल्ली कल होने वाली 16 विपक्षी दलों की बैठक में लेंगी हिस्सा कॉंग्रस भी मोर्चे में होगी शामिल नई साल में भी लगी रह सकती है बैंको और एचेम के बाहर लोगों की लंबी कतारे सूत्रों के मुताबिक 30 दिसम्मर के बाद भी जारी रह सकती है बैंक से नगदी निकासी की सीमा करनाटा के चिंता मड़ी इलाके में भी शनाग सिलेंडर के गोदाम में धमाका आग से 900 सिलेंडर और चार गाड़िया चल कर खाक दमकल की गाड़िया मौके पर मौजूद केरल के सबरी वाला मंदिर में मची भगदर 25 लोगों के खायल होने की खबर दो की हालत नाजुक रसी से बना बैरिगेट तूटने से हुआ हाथसा उत्तर भारत में सर्दी और कोहरे का कहड़ जारी कोहरे के चलते काई ट्रे ने चल रही है देरी से हवाई सेवाओं पर भी बुरा असर और पाकिस्तानी क्रिकेटर शाहिद अफ्रीदी ने सन्यास के अटकलो को किया खारज टी ट्वन्टी फॉर्मेट में अभी भी खेलते रहना चाहते हैं अफ्रीदी टस्ट और एक दिवसे मैचों से पहले ही ले चुके हैं सन्यास तो यह थी इस वक्त की बड़ी खबरे देखते रहे हैं डी भी लाइव क्योंकि यहां हैं खबरे लगातार